फिल्म की शुरुआत में एक फैमिली कार से कहीं जा रही होती है जिनमें तीन लोग होते हैं जिनमें एक लड़का आर्टियॉम उसकी बड़ी बेहन ओल्गा और उनकी मौम टैट जाना होती है आर्टियॉम फूल वॉल्यूम में गेम खिल रहा होता हैं जिससे उसकी बेहन ओल्गा परिशान होकर उसका फोन छीन लेती हैं जिससे दोनों भाई बेहन आपस में लड़ने लगते हैं और उनकी मा का धिहान ड्राइविंग से हटकर उनकी तरफ चला जाता हैं लेकिन सामने स ट्रक आ रहा होता हैं जिससे बचने के चक्कर में उनकी कार नदी में गिर जाती हैं फिर अगले सेंट टैट जाना के फ्यूनरल की तरफ मुड जाता हैं याने की नदी में ढूपकर की मौत ऊचुकी हैं फ्यूनरल में आर्टियम और ओल्गा भी होते हैं जो अपनी मा की बाद बुला रही हो ौर खुद को बचाने के लिए कहा है इसलिए आर्टियम टेट जाना के ताबूत के तरफ जाने लगता है जिसे औलगा पकड़ लेती है जिसके बाद और और ओड़को मिस्टर ईग और बोर्डिंग स्कूल ले जा रहे होते हैं जिसके बाद वो तीनों स स्कूल चोड़ने आये होते हैं किरिल उनसे इसलिए चगड़ रहा था क्योंकि उसकी पिता की एक गल्फेंट थी जिससे किरिल बिल्कुल पसंद नहीं करता था थोड़ी दूर पर हमें एक और स्कूल स्टूडन दिखाए देता हैं जिसका नाम एलिसा होता है और वो अपनी म में एड्मिशन ले रही है जिस पर एलिसा कहती है कि अगर ओल का चाहे तो उसके रूम में रह सकती है जिसके बाद वो अपना रूम नंबर बता के वहां से चली जाती है जिसके बाद मिस्टर वैलेंटीन आती है जो बच्चों को स्कूल दिखाती है और बताती है कि ये स्क पास देखता है जहां एक मिरर में उसे किसी लेडी की परचाई दिखाई देती है लेकिन पीछे मुणने पर वहां कोई नहीं होता पर मिरर में अब भी परचाई मौजूद होती है इधर मिस्स वैलेंटिना ओलगा से कहती है कि उसे अपने भाई के साथ रूम शेयर करना होग जिस पर ओलगा कहती है कि वो आर्टियम के साथ नहीं रहेगी लेकिन मिस्स वैलेंटिना कहती है कि उसके पिता ऐसा ही चाते है कि ओलगा आर्टियम के साथ रहें जिस पर ओलगा कहती है कि वो उसके पिता नहीं है यहां हमें ये पता चलता है कि ओलगा और आर्टियम सगे पाई बेन नहीं है शाहिद उनकी माँ टैट जाना ने दूसरी शादी की होगी जिससे उन्हें आर्टियम हुआ अगले सिन में हमें एलिसा का रूम दिखाए जाता है जिसमें एक हेल्दी लड़की मैरिना होती है जो अपनी मां से वीडियो कॉल पर बात कर रही होती है जहां एलिसा ओलगा का परिच्चा एउजीन और किरिल से करवाती है पर ओलगा उनकी बातों से बोरो कर जाने लगती है और उसे मिस्टर इगर मिलते हैं मिस्टर इगर ओलगा को उसके भाय का रूम नबर बताते हैं लेकिन ओलगा ऐसे रिया करती है जैसे उसे आर्टियम की कोई परवानी जिसके बाद हमें रात का सीन दिखाय जाता है जहां आर्टियम को फिर से उसकी मा की आवाज आती है जो उसे कहती कि मुझे बचा अलो बेटा इसलिए आर्टियम पुकार का पीछा करने लगता है दूसी तरफ ओलगा अपनी बैग लेकर स्कूल से भागने के लिए लेकिन जैसे ही वो रूम का दरवाजा खोलती है उसे यूजीन और किडिल मिलते हैं जो उलगा से कहती कि क्या वो यहां से भाग रही है जिस पर उलगा कोई जवाब नहीं देती किडिल उससे कहता है कि वो कुछ ड्रिंक करने के बाद यहां से जा सकती है जिसके बाद पुर्गा यहां से जा सकती है दूसी तरव आर्टियम अब भी आवास का पीछा कर रहा होता है और वो उसी जगा पहुँच जाता है जहां जाने के लिए मिस वैलेंटीन ने मना किया था उसे प्लास्टिक शीट के पीछे उसकी मां की परचाई दिखाई देती है लेकिन सा डान्स कर रही होती है फिर तभी कोई उनका दरावाजा खटकटाता है और यूजीन गाना बन कर देता है और रूम में आर्टियम आता है जो उलगा से कहता है कि मॉम अब बी जिन्दा है लेकिन उलगा उसे चुप करा कर बाकिय το लोगों से कहती है कि वह आर्टियम को उ दिर्वाजे तक पॉस्थे हैं, जहाँ आठेम ओलिगा से कहता है कि इसी दर्वाजे के पीछे मौ मैं, इसलिए किरिल उस दर्वाजे को खोल देता है, जहाँ से सीड़ियां नीचे की और जारी होती है, और आठिम बिना सोचे समझे अंदर चला जाता है, जिसके पीछे सबी नीचे जाते हैं और एक रूम में पॉस्टे जहां काफी अजीब-जीब सामान रखा हुआ होता है यूजीन देखता है कि वहाँ एक मिरर रखा है जीस पर किसी के खून से सीडियों का चित्र बना होता है यूजीन बताता है कि वो इसके बार में जानता है और कहता है कि ये queen of spades का निशान है वो पास ही पड़ी मुम्बती को उठा कर कहता है कि अगर तीन बार queen of spades कहा जाए तो queen उनकी wish पूरी करेगी और अगर उसने wish मागने वाले के बाल काट दिये तो वो उनकी जान भी ले लेगी अब इस बात पर किसी को विश्वास नहीं होता इसलिए एलिसा उससे मुम्बती चीन लेती है और किरिल को दे देती है मुम्बती जलाकर किरिल तीन बार queen of spades को बुलाता है जिसके बाद वहां कुछ नहीं होता लेकिन वो अपन पर इनक तरीके से मौत हो जाएं जिसके बाद वो ओल्गा को मुम्बती देती है लेकिन वो विश्वास नहीं होता है लेकिन वो जाने से मना कर देता है इसलिए गुस्से में ओल्गा वहां से चली जाती है और अब उसे भी plastic sheet के पीछे किसी की पर चाही दिखाई देती है लेकिन चेक करने पर उसे कोई भी नजर नहीं आता इधर मेरिना मुम्बती लेकर विश्वांगती है कि वो इतनी healthy नार है जिसकी बाद एली सब विश्व करती है कि मिस्टर ओगर उसे किस करें और यूजीन विश्व करता है कि उसकी दादी मा ठीक हो जाएं पर तबी किरि लेकर विश्व करता है कि उसकी मा वापस आ जाएं आगले दिन सुबह सभी सो रहे होते हैं और किरिल का बाल अपने आप ही कट कर गिर जाता है जिसके बाद मिस्टर इगर क्लास ले रहे होते हैं तब ही ओलगा का जहान रेशन वाले ट्रक पर जाता है और वो क्लाश के बा और ऊरत की परचा देखती हैं और आतियम पानी में डूप जाता है और उसे बचाने के लिए पानी में कूद परती है और उसे वां कोंगा ओरत दिखाए देती है जो आत्यां को पानी के अंदर खीच रही थी तब इमस्टर रेग collaborative को देखते हैं जो कुद को वेडियो कॉल करता है जो नशे में धूत और काफी डिप्रेस दिख रहे होते हैं वो उसे अपने गल्फिन की लाश दिखाते हैं और बताते हैं कि सेफ का पासवर्ड किरिल का जनम दीन है और ऐसा कहकर वो खुद भी अपनी जान ले लेते हैं जिसके बाद हम ओलगा को देखते हैं जिसके पास यूजीन आता है जो उसे पूछती कि उसे पानी में जो और दिखाए दीती क्या उसके सर पर कोई बाल नहीं थे बाहर जाने पर उन्हें पता चलता है कि किरिल की स्टेप मॉम को मार कर किरिल के डैट ने खुद की जान ले ली यूजीन ओलगा से कहता है कि ये सब क्व में डूबोकर मार डाला था जिसके बाद हमें फ्लाश बैक में चीज़े दिखाए जाती है कि वो जब एक बच्चे को पानी में डूबोकर मार रहे थी तब ही वह गाउं के लोग आ गये थी दरसल उस औरत के बेटी की पानी में डूपकर मौत हो गए थी क्यूंकि गावों के बच् Darwin ने उसकी गुडिया पानी में फेक दी थी जिसे वो लेने के लिए पानी में गया और डूपकर उसकी वहीं मौत हो गई अपने बेटे को वापस लाने के लिए वो शैतानों को बच्चों की बढ़ी दे रही थी जिससे उसका बेटा जीवित हो जाए लेकिन गावलों ने पहले ही उसके बाल काटे और उसकी जान ले लेकिन मरने से पहले उसने आएने पर सीडियों का निशान बना दिया और यही निशान उन सबको मिरर में दिखाता याने कि यह वो ही मिरर था और उन्हेंने सर्च में क्विन आफ स्पेड को जगा दिया है जिसके बाद हम किरिल को उसी मिरर के सामने देखते हैं जो मौमबती लेकर रोते हुए ये कहता है कि कुईन ओफ स्पेड उसकी पिता को वापस कर दे जिसके बाद उसे मिरर में अपने पिता की परचाई दिखाई देती हैं लेकिन पीछे देखने पर उसकी पिता नहीं होते हैं और वो मिरर में अब भी दिख रहे होते हैं जो किरिल के कंदे पर हाथ रखते हैं और अचानक में उसका गला दबाने लगते हैं और उसे डूर ढक जिसके बाद Queen of Spades किरिल को खीच कर ले जाती है जिसके बाद lunch का समय दिखाया जाता है जहां Miss Valentina आकर कहती है कि आज की class रद्द कर दी गई है क्यूंकि एक student किरिल गायब है जिसे सभी को डूढ़ना होगा तब ही Mariana अपना plate देखती है जिसमें उसी कीड़े दिखाया देते ह जिस दिन से Mariana ने wish किया था उस दिन से खानी पीने की चीज़ों में कीड़े दिखते हैं जिसके कारण वो सही से खानी पा रही थी आप सभी students किरिल को जंगल में ढूढ़ने लगते हैं जहां Mariana के मूझ से कुछ कीड़े निकलते हैं और तब भी उसे किरिल दिखता है और वो उसका पीछा करते हैं जहां उसका भी बाल अपने आप ही कटकर गिर जाता है और Queen of Spades उन पर हमला कर देती है लेकिन वो शोर मचा देती है जिससे सब ही वहाँ आ जाते हैं जहां Eugene और Olga नोटिस करते हैं कि वहाँ 20 बच्चों की कबर है जिन में से एक बच्चे की कबर Queen of Spades की बेटी की होती है दूसी तरफ स्कूल में आर्टियम के पास वही गुडिया होती है जो Queen of Spades की बेटी की थी जिसके बाद हम Olga को आर्टियम के पास जाते देखते हैं जहां आर्टियम मिरर में किसी से बात कर रहा था जिस पर आर्टियम कहते हैं कि वह मॉम से बात कर जहां Olga देखती है कि उसके हाथ में वोई गुडिया है जिसे Olga ने इंटरनेट पर रिसर्च करते हुए देखा था आर्टियम बताता है कि ये डॉल उसकी मा ने उसे दी है जिसके बाद हम Marina को देखते हैं जिसे Elisa Porch एक देकर चले जाती है लेकिन Marina जब उस Porch एक को देखती है तो उसमें से चूजा निकल रहा होता है जिसे देखर Marina बाहर भाग जाती है जहां उसे Queen of Spades दिखाए देती है Marina वापस अपने रूम आती है और गुसे में कहती है कि उसे पतला नहीं होना और वो तुरंट चॉकलेट खाने लगती है लेकिन उसके मूँ से खून बैने लगता है क्योंकि उसके मूँ में चॉकलेट नहीं बलकि Blades होते हैं जिसकी वज़े से उसका मूँ कट जाता है जि के साथ Elisa भी होती है यूजीन मिस्टर ओगोर के सारी बात बताते हैं जिस पर मिस्टर ओगोर कहते हैं कि अगर तुमारी बात सच है तो यहाँ पर वो जगा भी होनी चीए जिसमें Queen of Spades बच्चों को डुबो कर उसकी बली देती थी तब ही Olga नोटिस करती है कि वहां की फर् परेंट्स आकर उन्हें स्कूल से ले जाते हैं जिसके बाद Elisa मिस्टर ओगोर को देखती है वो उनसे कहती कि उसे भी अपने साथ ले चले तबी आर्टियम भाकर स्कूल के अंदर चला जाता हैं जिसकी पीछे पीछे ओलगा और यूजीन भी जाते हैं मिस्टर ओगोर Elisa क को वहीं रुकने का कहकर खूद भी अंदर जाते हैं अंदर यूजीन पर कुईन ओफ स्पेट्स हमला कर देती है और बाहर बारिश होने की वज़े से Elisa कार में बैठ जाती है जहां उसे कार के बाहर मिस्टर ओगोर दिखाए देते हैं लेकिन वो अचानक से गायब ओकर कार के अंदर भी आ जाते हैं और Elisa को किस करने लगते हैं और किस करते करते उसकी जान ले लेते हैं दरसल ये कुईन ओफ स्पेट्स होती है जो मिस्टर इगर के रूप में होती है वहीं स्कूल के अंदर यूजीन खुद को उसी जगह पाती है जहां कुईन बच्चों की बली देती थी उसे आगे जाकर उसकी दादी दिखाई देती है जो हॉस्पिटल बेड़ पर होती है और देखते ही देखते वो अपना दम तोड़ देती है यूजीन बहुत रोने लगता है कि तब ही वो क्विन ओफ स्पेड्स में बदल कर यूजीन की जान लेने लगती है फिर अलगा आर्टियम को कहती है कि उसे अपनी विश्च को ड्रॉप करना होगा लेकिन आर्टियम ऐसा नहीं करता और कुईन ओफ स्पेड्स मिस्टर इगर और अलगा पर अमला करके आर्टियम को पानी में डुबा देती है जिसके बाद वो गायब हो जाती है और अलगा यह भी बताती है कि वो अभी भी मिरर वर्ल्ड से बचकर बाहर आया है जिसके बाद ओलगा केती है कि यूजीन उसे पानी में डुबा दे और जैसे ही उसकी सांस रुकेगी वो टाइमर स्टार्ट करके ठीक 8 मिनट से पहले उसे CPR दे क्योंकि यह थंडा पानी है जिसमें 8 म जिनट तक उसका ब्रिंट जिनदा रहेगा जितने समय में वो वापस जिनदा हो सकती है यूजीन अब ऐसा ही करता है और इससे ओलगा मिरर वर्ल में पहुंच जाती है जहां उसे किरील मेरिना और एलिसा की आत्माये दिखाई देती है वो आटियम को एक कार में देखती है और खुद भी कार में बैट जाती है और उसे साथ चलने को कहती है लेकिन आटियम कहता है कि ओलगा उसे प्यार नहीं करती है जिस पर ओलगा उसे समझाने की कोशिश करती है कि ऐसा नहीं है तबी गार का दरौजा अपने आप बंद हो जाता है और ड्राइवर सीट पर उनक जिन्दा छोड़ देगी और उसकी दादी भी ठीक हो जाएंगी मिस्टर इगोर जवाब देते कि ये शैतान कभी अपना वादा पूरा नहीं करते है इसलिए उसे अपने विश डॉप करने को कहती है जिसके बाद यूजीन ऐसा ही करता है और अब तुरद मिस्टर इगोर ओलगा को CPR देते हैं उधर मिरर वर्ड में ओलगा आर्टियम को उसकी मांक की निशाने देती है जिसके बाद आर्टियम अपने हाथ में ली हुई गुडिया को छोड़ देता है फिर तभी कुईन ओफ स्पेड्स ओलगा पर अटैक कर देती है और आर्टियम उसे छोड़ने और आर्टियम असली दुनिया में भी उस गुडिया को पानी में फेक देता है मिस्टर इगर ओलगा से पूछते है कि क्या वो अपने स्टेप डैट के पास जाएगी जिसके बाद में ओलगा कहती है कि अगले साल वो 18 साल की हो जाएगी और आर्टियम की कस्रिडी अपने प और देखती है और हम देखते कि असली ओलगा मिरर वर्ल्ड में ट्रैप है याने कि असल दुनिया में जो है वो ओलगा के शरी में कुईन ओफ स्पेड्स है शायद इसलिए कुईन ओफ स्पेड्स ने यूजीन से डील करके ओलगा को मिरर वर्ल्ड में फसाया जिससे वो ओल एक्स्पिनेशन वीडियो में तब तक ले धन्यवाद दोस्तों